Hello friends, आज हम class seven science NCERT का chapter number ten respiration in organisms पढ़ेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। हम स्टार्ट करेंगे ten point one why do we respire, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। चलिए हम पढ़ते हैं। In chapter two you learn that all organism all organisms are made of small microscopic unit of cell. Unit of cell, यहाँ पे देखिए unit of cells. A cell is smallest structural and functional unit of organisms. ये जो सेल होता है, देखिए ये सेल, ढेर सारी सेल्स मिलके टिश्यू बनाती हैं। ओके, सेल्स मिलके क्या बनाती हैं? टिश्यू बनाती हैं। और टिश्यू से क्या बनता है? ऑर्गन बनता है, ऑर्गन। और ऑर्गन से क्या बनता है? Organ system, organ system. Okay, क्या सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम से ही बॉडी का फॉर्मेशन हो जाता है, एक पूरी बॉडी बन जाती है। ओके, तो इसलिए यहाँ पे कहा जा रहा है cell is smallest structural and functional unit of an organism. जो सेल होती है ये स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है ऑर्गेनिजम्स की। ठीक है, each cell of an organisms perform certain function such as nutrition, transport, excretion, reproduction. इसमें कहा जा रहा है ईच सेल, जो सारी सेल्स हैं बॉडी में और सभी ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग तरीके से काम करती हैं। जैसे कि उनका फंक्शन होता है न्यूट्रिशन देती हैं, ट्रांसपोर्ट में भी हेल्प करती हैं, एक्सक्रीशन करती हैं और रिप्रोडक्शन भी करती हैं। ओके, तो हम आगे चल के पढ़ेंगे कि किस किस ऑर्गेनिज्म में सेल्स क्या-क्या करती हैं। ठीक है, तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं। To perform these function cell needs energy. इस सारी फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए, जैसे कि ट्रांसपोर्ट, न्यूट्रिशन, एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन, इन सारी चीज़ों को परफॉर्म करने के लिए सेल्स को एनर्जी की ज़रूरत होती है, एनर्जी की ज़रूरत होती है। Even when we are eating, sleeping, reading, we require energy. हमें सोने के लिए, खाने के लिए और पढ़ने के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है। But where does this energy come from? लेकिन यह एनर्जी कहाँ से आती है? Can you say why you parent, your parent insist that you should eat regularly? The food has stored energy which is release during respiration. Food में एनर्जी स्टोर होती है जो कि हम रेस्पिरेशन के समय उसको रिलीज करते हैं, उसका यूज़ करते हैं। ओके, तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं कि हम रिस्पायर कैसे करते हैं, सांस कैसे लेते हैं।
Therefore all organisms respire to get energy from food. All living organism, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं सब अपनी जो फूड खाते हैं उसी फूड की एनर्जी का यूज करके ही वो सांस लेते हैं, रिस्पायर करते हैं। ओके, अभी हम आगे पढ़ते हैं कि ये कैसे होता है। During breathing we breathe in air. During breathing we breathe in air. हम एयर से ही हम क्या करते हैं, जो हवा होती है उससे ही सांस लेते हैं। You know that air contains oxygen. क्या आप जानते हैं, आप जानते होंगे कि जो एयर होती है उसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, ओ टू प्रेजेंट होता है एयर में। हमारे एनवायरनमेंट में जो एयर है उसमें ओ टू प्रेजेंट होता है। Okay, we breathe out air which rich in carbon dioxide. The air we breathe in is transported to all parts of body and ultimately to each cell. इसमें क्या कहा जा रहा है ये सुनो। जैसे कि कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये देखो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म जिंदा रहने के लिए सांस लेता है, ठीक है, सांस रिस्पायर करता है, तो वो कैसे क्या करता है, सांस लेता है तो क्या उसकी बॉडी के अंदर क्या आ, आता है और बॉडी से क्या रिलीज़ करता है, क्या प्रोसेस होता है। तो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है। लिविंग ऑर्गेनिज्म मतलब एक आप ह्यूमन समझ लीजिए, ये ह्यूमन है, ओके, ह्यूमन है ये। ये सांस लेता है, इंस्पायर करता है, तो क्या होता है, इसकी बॉडी के अंदर ओ टू आता है, इन्वायरमेंट में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है ये सांस लेता है तो ये ओ टू ऑक्सीजन को अपने बॉडी में लेता है, ठीक है। सांस लेने के बाद जी जब ये सांस को आउटसाइड रिलीज़ करता है, बाहर निकालता है, तो वो सी ओ टू बाहर आउटसाइड रिलीज़ करता है, बाहर की साइड में रिलीज़ करता है, ठीक है। ये यहीं पे यही कहा जा रहा है, we breathe out air which rich in carbon dioxide. ये ब्रीद आउट करता है, जब एयर को अपने बॉडी से बाहर निकालता है, एक्सपायर करता है, तो वो क्या रिलीज़ करता है, कार्बन डाइऑक्साइड। और जो वो इंस्पायर करता है, सांस लेता है, तो वो अपने बॉडी के अंदर ओ टू को लेता है। ओके, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। The air breathe in transport to all parts of body ultimately each cell. ये जो सांस लिया हमने, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे ह्यूमन ही सांस लिया और वो अपने अंदर ओ टू लिया, लंग्स में उसके ओ टू आया, यही ओ टू जो है पूरी बॉडी सेल में ट्रांसपोर्ट हो जाती हैं। किसके थ्रू? ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट हो जाती हैं, यही कहा कह रहा है यहाँ पे। In the cell oxygen in the air helps in breakdown of food. ये सेल्स जो होती हैं वो ब्रेक डाउन करती हैं फूड का।
किसकी हेल्प से? ऑक्सीजन की हेल्प से। बॉडी में जो हमने, हमारी एनर्जी है, जो हमने फूड खाया है, जो हमने फूड खाया है, वो कैसे ब्रेक डाउन होता है? ऑक्सीजन की प्रेजेंट में, जो एयर प्रेजेंट है हमारी बॉडी इन्वायरमेंट में, उस एयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट है, उस ऑक्सीजन को हमने अपने बॉडी के अंदर लिया तो वो वही ऑक्सीजन हमारे फूड को ब्रेक डाउन करने में हेल्प करती है। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है। The process breakdown of food in the cells which release energy called cellular respiration. और ऑक्सीजन जो है इसको ब्रेक डाउन करके छोटे छोटे टुकड़े में डिवाइड कर देता है, तो इसको हम सेलुलर रेस्पिरेशन कहते हैं, ठीक है। सेल के अंदर जो ये फूड का ब्रेक डाउन हो रहा है, जो फूड ब्रेक हो रहा है, उससे जो एनर्जी रिलीज हो रही है, उस, इस सारे प्रोसेस को हम सेलुलर रेस्पिरेशन कहते हैं। जो सेल्स को न्यूट्रिशन मिल रही है, सेल जो है जिंदा है, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? Cellular respiration. तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Cellular respiration takes place in the cell of the of the all organisms. Cellular respiration जो होता है ये ऑल ऑर्गेनिज्म, सभी ऑर्गेनिज्म में परफॉर्म होता है, सभी ऑर्गेनिज्म में होता है, ठीक है। In the cell the food glucose is break down into carbon dioxide and water using oxygen. When breakdown of glucose occurs the use of oxygen, it is called aerobic respiration. यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे यहाँ से क्या कहा जा रहा है, ये जो हम फूड खाते हैं हमारी बॉडी में फूड एनर्जी फॉर्म में ग्लूकोज, जो हमारी बॉडी में ग्लूकोज होता है, वो ग्लूकोज जो होता है वो ग्लूकोज का हम फार्मूला लिख देते हैं यहाँ पे, तब समझ में आएगा। हमने जो खाना खाया उससे हमें ग्लूकोज मिला, ओके, उससे हमें क्या मिला? ग्लूकोज मिला, C six H twelve O six. ये जो ग्लूकोज हमारी बॉडी में है, इसमें ये जो ऑक्सीजन की प्रेजेंट में, ये ऑक्सीजन की प्रेजेंट में क्या होगा? ब्रेक डाउन हो जाएगा। किस किस चीज़ में ब्रेक डाउन होगा? सी ओ टू, यहाँ पे लिखा हुआ देखिए, broke down into carbon dioxide and water using oxygen. Oxygen की प्रेजेंट में ये जो ग्लूकोज है वो कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू और वाटर में टूट जाता है। C O two plus H two O, water, carbon dioxide and water में क्या हुआ? ब्रेक हो गया। When break down of glucose occurs use of oxygen, ये जो ग्लूकोज जो है वो ब्रेक डाउन हुआ ऑक्सीजन की प्रेजेंट में, ऑक्सीजन की प्रेजेंट में जो ये ब्रेक डाउन हुआ, इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? Aerobic respiration.
एरोबिक रेस्पिरेशन, क्योंकि ये ब्रेकडाउन जो है ग्लूकोज का वो ऑक्सीजन की प्रेजेंट में हो रहा है, तो इसलिए हम इसको एरोबिक रेस्पिरेशन कहेंगे। चलिए और आगे बढ़ते हैं। Food can also be broke down without using of oxygen, this called anaerobic respiration. Breakdown of food release releases energy. तो यहाँ पे फूड का जो, जो ग्लूकोज है उसका ब्रेकडाउन ऑक्सीजन की एब्सेंस में हो रहा है, तो इस प्रोसेस को हम एन एरोबिक रेस्पिरेशन कहेंगे। यहाँ पे देखिए ग्लूकोज है in the absence of oxygen, हमने एरोबिक रेस्पिरेशन में प्रेजेंट किया था ऑक्सीजन को, और एन एरोबिक रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन एब्सेंस होगा, एब्सेंट होगा, तो इससे क्या फॉर्मेशन होगा, alcohol, carbon dioxide, C O two और एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है, तो ये हमारा हो गया सेलुलर रेस्पिरेशन हमने पढ़ लिया, और एरोबिक रेस्पिरेशन हमने पढ़ लिया, और एन एरोबिक रेस्पिरेशन हमने कंप्लीट कर लिया। तो चलिए और आगे पढ़ते हैं। You should know that there are some organism such as yeast that can survive in absence of air. कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे कि ईस्ट होता है, वो बिना एयर के भी सर्वाइव हो जाता है, सर्वाइव कर लेता है अपने आप को, मतलब वो जिंदा रहता है बिना एयर के भी। हम, हम ह्यूमन जो हैं वो बिना ऑक्सीजन के, बिना एयर के ज़िंदा नहीं रह सकते, लेकिन ये जो ईस्ट होता है बिना एयर के भी सर्वाइव करता है। They are called anaerobes. ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम कहेंगे anaerobes. They get energy through anaerobic respiration. इनको एनर्जी कैसे मिलती है? एन एरोबिक रेस्पिरेशन से, जैसे हमने अभी यहाँ पे पढ़ा एन एरोबिक रेस्पिरेशन कैसे होता है। ऑक्सीजन की एब्सेंस में ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, उससे अल्कोहल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी रिलीज होती है, तो इसी को हम एनारोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। तो ये ईस्ट जो होता है वो एन एरोबिक रेस्पिरेशन से ही अपनी एनर्जी यूज़ करता है, और ये इस ऑर्गेनिज्म को, ईस्ट जैसे ऑर्गेनिज्म को हम एन एरोब्स कहेंगे। ठीक है, in the absence of oxygen glucose breaks down into alcohol, carbon dioxide as given below. यहाँ पे जैसे कि दिया गया है, ईस्ट जो है, होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन से ये प्रोसेस कर, कंप्लीट करता है, उसको एनर्जी मिलती है। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, पढ़ते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है yeast are single cell organisms. Yeast are single cell organism. Yeast are single cell organism. They respire anaerobically and during the process yield alcohol. Yeast जो होता है एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होता है, इसमें केवल single cell, one cell present होता है, और ये एनएरोबिकली जो है रिस्पायर करता है, सांस लेता है, ऑक्सीजन की एब्सेंस में सांस लेता है, जिससे इस प्रोसेस से, इसके एनएरोबिक रेस्पिरेशन के प्रोसेस से एल्कोहल भी फॉर्म होता है, एल्कोहल बनता है। They are therefore used make wine and beer. They are therefore used make wine and beer, जिसका यूज हम वाइन एंड बियर के फॉर्मेशन में भी यूज करते हैं। ओके, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारी मसल्स में कैसे क्या रेस्पिरेशन होता है। Our muscle cells can also respire anaerobically. हमारी जो मसल्स हैं वो एनएरोबिकली रिस्पायर करती हैं, but only for a short time when there are temporary deficiency of oxygen. लेकिन कुछ ही टाइम के लिए रिस्पायर करती हैं। कब रिस्पायर करती हैं? जब हमारी बॉडी को ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जब हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाती है कुछ टाइम के लिए, तो हमारी मसल्स जो हैं वो एनएरोबिकली रिस्पायर करने लगती हैं। कैसे करती हैं तो चलिए हम पढ़ते हैं। हैवी एक्सरसाइज, फास्ट रनिंग, जब हम cycling, walking for many hours और heavy weight lifting, the demand for energy is high but the supply of oxygen to produce the energy is limited. Then anaerobic respiration takes place in the muscles cells to fulfil the demand of energy, demand of energy, the demand of energy. तो इसमें क्या कहा जा रहा है ये हम पहले समझते हैं। हमारी जो मसल्स होती हैं वो कुछ टाइम के लिए, कुछ टेम्पर-, टेम्प्रोरी टाइम के लिए वो एनएरोबिक रेस्पिरेशन करती हैं। क्यों करती हैं, ऐसा क्यों होता है? जब हम बहुत तेज़ी से दौड़ते हैं, साइकिलिंग करते हैं, वॉकिंग करते हैं और एक्सरसाइज करते हैं, फास्ट रनिंग करते हैं, तो ऐसे में हम बहुत तेज़ी से अपनी एनर्जी का यूज करते हैं और जो है हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाती है। हम सांस बहुत तेज़ी तेज़ी से लेते हैं, हमारे बॉडी में ऑक्सीजन बहुत कम मात्रा में पहुंचता है, बहुत लेस अमाउंट में पहुंचता है, जिससे हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो हमारी जो मसल्स हैं वो एनएरोबिकली क्या करने लगती हैं, रिस्पायर, रिस्पायर करने लगती हैं। एनएरोबिकली मतलब ऑक्सीजन की एब्सेंस में वो सांस लेने लगती हैं। ठीक है, ऐसा होता है। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। तो क्या होता है ये हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पे देखिए इक्वेशन दी हुई है। इक्वेशन क्या दी हुई है? ग्लूकोज इन मसल्स। हमारी बॉडी में जो, हमारी मसल्स में जो ग्लूकोज है वो ऑक्सीजन की एब्सेंस में लैक्टिक एसिड और एनर्जी फॉर्म कर लेता है। जब हम एक्सरसाइज करते हैं, साइकिलिंग करते हैं, वॉकिंग करते हैं, फास्ट रनिंग करते हैं, तो ऐसे में ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाती है मसल्स में। जब डेफिशिएंसी हो जाती है मसल्स में तो ग्लूकोज जो होता है, प्रेजेंट होता है जो मसल्स में, वो लैक्टिक एसिड और एनर्जी का फॉर्मेशन कर लेता है। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे देखिए एक्सरसाइज मसल्स में रिस्पायर एनारोबिकली, ये बहुत फास्ट रनिंग कर रहा है, एक्सरसाइज कर रहा है, जिसकी, जिससे इसकी मसल्स में जो है ऑक्सीजन की कमी हो गई है, यही दिखाया गया है यहाँ पे। तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं। और have you ever wondered why you get muscles cramps after heavy exercise? The cramps occurs when muscle cells respire anaerobically. हमारी बॉडी, हमारी मसल्स जो हैं वो उसमें क्रैम्प्स पड़ जाती हैं जब हम एनारोबिकली रिस्पायर करते हैं। The partial breakdown of glucose produce lactic acid. The partial breakdown of glucose produce lactic acid. जब ऑक्सीजन ग्लूकोज का पार्शियल ब्रेकडाउन होता है तो हमारी मसल्स में लैक्टिक एसिड जो है प्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है। The accumulation of lactic acid causes muscles cramps. जब हमारी मसल्स में लैक्टिक एसिड हो जाता है तो हमारी मसल्स में दर्द, पेन होने लगता है, क्रैम्प्स आने लगते हैं, क्योंकि लैक्टिक एसिड जो होता है बहुत पेनफुल होता है। Okay, we get relief from cramps after a hot water, hot water bath और मैसेज। जब हम आराम करते हैं, मतलब जब हम हैवी एक्सरसाइज थोड़ा उससे उसको छोड़ के या रनिंग मतलब कंप्लीट हो जाए तो हम बैठ जाएँगे एक स्थान पे अच्छे से, थोड़ा रिलैक्स हो जाएँगे, तो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन जाने लगेगा, ऑक्सीजन की जो डेफिशिएंसी है वो कंप्लीट हो जाएगी, वो ऑक्सीजन की जो डेफिशिएंसी है वो ख़त्म हो जाएगी। मतलब हमारी बॉडी में ऑक्सीजन आने लगेगा तो हमारी मसल्स में जो क्रैम्प्स पड़ रहे हैं, जो लैक्टिक एसिड है वो ख़त्म हो जाएगा और हमारी मसल्स को रिलीफ मिलेगा। ठीक है, यही यहाँ पे कहा जा रहा है। हॉट वाटर बाथ और massage improve circulation of blood. हमें गर्म पानी से नहाने से और उसका मसाज कर देने से, मसाज क्या है, मसाज कर देने से हमारे ब्लड सर्कुलेशन जो है वो अच्छे से होने लगता है, जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो अच्छे से होने लगता है और हमारी जो मसल्स में क्रैम्प्स है वो ख़त्म हो जाती हैं। ठीक है, मसाज कर देने से। As result supply of oxygen to the muscle cells increase, और जो मसल्स में ऑक्सीजन की कमी थी वो कम हो जाती है और मसल्स में ऑक्सीजन की सप्लाई होने लगती है और वो क्या होता है, मसल्स में ऑक्सीजन जो होता है इंक्रीज होने लगता है, जिससे हमें लैक्टिक एसिड ख़त्म हो जाती है और हमें रिलीफ मिलता है। ठीक है, चलिए हम आगे पढ़ते हैं।
The increase in supply of oxygen result in the complete breakdown of lactic acid into carbon dioxide and water. Increase of supply of oxygen result in complete breakdown of lactic acid into carbon dioxide and water. जब हमारी बॉडी में, जब हमारे मसल्स में ऑक्सीजन की सप्लाई इंक्रीज होने लगती है तो जो हमारा ग्लूकोज है उसका कंप्लीट ब्रेकडाउन होने लगता है लैक्टिक एसिड और कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर का। ठीक है, थैंक यू।